हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे transport across the cell membrane. हमारी CELL MEMBRANE lipid bilayer की बनी होती है और ये सेलेक्टिवली परमिएबल होती है, यानी कि ये कुछ सब्सटेंसेस को पास करती है, कुछ सब्सटेंसेस को पास नहीं करती। इसी वजह से, इसकी सेलेक्टिव परमिएबिलिटी की वजह से ही एक्स्ट्रा सेलुलर और इंट्रा सेलुलर फ्लूइड का जो कंस्टिट्यूएंट होता है वो डिफरेंट होता है। जैसे कि कुछ आयन अंदर ज़्यादा होते हैं सेल के अंदर, कुछ सेल के बाहर ज़्यादा होते हैं। जैसे sodium, uh, is a major extra, uh, extra cellular substance ion, and जो पोटेशियम है वो सेल के अंदर ज़्यादा होता है, that is major intracellular constituent. तो जो CELL MEMBRANE है, क्योंकि वो लिपिड बायलेयर की बनी हुई है, इसलिए लिपिड सॉल्युबल सब्सटेंस आसानी से इसमें पास हो जाते हैं, हाइड्रोफोबिक सब्सटेंस आसानी से पास हो जाते हैं, और जो नॉन चार्ज, अ, चार्जेबल सब्सटेंस होते हैं वो आसानी से पास हो जाते हैं। तो जो हमारी CELL MEMBRANE है, जैसे ये CELL MEMBRANE है लिपिड्स की बनी हुई है बायलेयर की, तो कौन-कौन से सब्सटेंस आसानी से पास होंगे? आसानी से सब्सटेंस पास होंगे हाइड्रोफोबिक सब्सटेंसेस, वो, अ, लिपिड सॉल्युबल सब्सटेंसेस, क्योंकि लिपिड की बनी हुई है तो इसलिए आसानी से चले जाएँगे। जो स्मॉल मॉलिक्यूल्स होंगे वो आसानी से चले जाएँगे, जो अनचार्ज मॉलिक्यूल होंगे वो आसानी से चले जाएँगे। तो ये आसानी से जा रहे हैं। एग्जाम्पल्स क्या हैं? जैसे गैसेस हैं, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ये आसानी से डिफ्यूज हो जाती हैं थ्रू the CELL MEMBRANE। आपके फैटी एसिड्स होते हैं, अल्कोहल हो गए, एल्डिहाइड हो गए, ये सब्सटेंसेस जो होते हैं वो आसानी से इस सेल के थ्रू पास कर सकते हैं। लेकिन जो वाटर सॉल्युबल सब्सटेंसेस हैं वो नहीं पास कर पाते, जैसे कि आपके इलेक्ट्रोलाइट्स, शुगर, आपके अमीनो एसिड्स, ये आसानी से पास नहीं कर पाते। तो इनको पास करने के लिए CELL MEMBRANE में आयन चैनल्स होते हैं एंड कैरियर प्रोटीन्स होते हैं, जिनके थ्रू ये आसानी से पास कर सकते हैं। तो आयन चैनल्स कुछ इस टाइप के सब्सटेंसेस होते हैं। ये क्या होते हैं कि थ्रू प्रोटीन के बने होते हैं और ये थ्रू एंड थ्रू पास होते हैं CELL MEMBRANE से, यानी कि जो ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन होती है वही आयन चैनल्स एंड कैरियर्स बनाती हैं। तो जो आयन चैनल्स हैं और कैरियर प्रोटीन, ये दोनों ही सेम, अ, ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन के बने हुए हैं। लेकिन चैनल्स में क्या होता है, चारों तरफ से इसको प्रोटीन की सब यूनिट यानी पॉलीपेप्टाइड की सब यूनिट कवर करके रखती हैं और बीच में एक एक्वस पोर होता है। ये जो जगह है इसको हम बोलते हैं एक्वस पोर। इसी के थ्रू कोई भी चैनल डायरेक्टली अंदर या बाहर इस CELL MEMBRANE के थ्रू जा सकता है। अब ये जो CELL MEMBRANE है, ये जो, अ, वाटर चैनल्स हैं, इनमें क्या होता है, गेट होता है। वाटर चैनल्स, ये चैनल्स जो है नॉर्मल आयन चैनल्स भी हो सकते हैं, वाटर चैनल्स भी होते हैं। वाटर चैनल्स स्पेसिफिक टाइप के चैनल्स होते हैं जिनको हम एक्वापोरिन बोलते हैं। एक्वापोरिन के थ्रू ओनली वाटर पास होता है। और ये जो आयन चैनल्स हैं इनमें ये गेट होते हैं, गेटेड चैनल्स होते हैं। तो गेट बाहर भी हो सकता है, अंदर भी हो सकता है, और ये गेट एक स्पेसिफिक तरीके से खुलता है। तो जैसे ये एग्जाम्पल है मेरा सोडियम चैनल का। सोडियम चैनल में ये जो गेट होता है ये बाहर की तरफ होता है, ये कुछ इस तरीके से लगा होता है, ओके, और पोटेशियम चैनल में ये एग्जाम्पल मेरा पोटेशियम चैनल का है, इसमें जो गेट होता है वो अंदर की तरफ लगा होता है। तो ये चैनल अंदर भी हो सकते हैं, बाहर भी हो सकते हैं। अब ये चैनल कैसे खुलेंगे, इसकी तीन मैकेनिज्म है। या तो ये, अ, वोल्टेज गेटेड चैनल होते हैं, यानी कि वोल्टेज में कोई चेंज आए, यानी कि किस चीज़ पे इलेक्ट्रिकल जो चार्ज होता है उसमें कोई चेंज आए तब ये खुलेंगे। या फिर लाइगेंड गेटेड होते हैं, यानी कि कोई सब्सटेंस इसमें बाइंड हो तब जाके खुलेंगे। और तीसरे तरह के होते हैं मैकेनिकल गेटेड। ये मैकेनिकल गेटेड जो होते हैं वो स्ट्रेच से सेंसिटिव होते हैं। तो वोल्टेज गेटेड ये दोनों ही सोडियम और पोटेशियम दोनों ही टाइप के चैनल वोल्टेज गेटेड चैनल है। ये वोल्टेज गेटेड चैनल सोडियम तब खुलते हैं, अगर आप ध्यान से देखें तो आपका ये होता है नर्व में action potential minus seventy milli volt से प्लस थर्टी तक जाता है, plus thirty plus thirty five तक। तो यहाँ से सोडियम चैनल खुलते हैं, यानी कि माइनस सेवेंटी से जब ये लेस नेगेटिव की तरफ जाता है तो सोडियम चैनल खुल जाते हैं। और ये क्या करते हैं, इनके थ्रू सोडियम इन्फ्लक्स होता है, ये जो है सोडियम इन्फ्लक्स होता है एंड ये डीपोलराइजेशन कराते हैं। आप देख रहे हैं डीपोलराइजेशन कराते हैं। तो जैसे ही ये वोल्टेज जो है माइनस सेवेंटी से थोड़ी सी पॉजिटिव की तरफ जाएगी, थोड़ी सी लेस नेगेटिव की तरफ जाएगी, तो ये वोल्टेज के जो गेट बना हुआ है ये गेट खुल जाएगा और इसके थ्रू सोडियम का इन्फ्लक्स हो जाएगा। और ये स्पेसिफिक है फॉर सोडियम, ठीक है। जो पोटेशियम चैनल्स होते हैं वो लगभग यहाँ खुलते हैं, जब मोर पॉजिटिव की तरफ चला जाता है तब ये पोटेशियम चैनल खुलते हैं और इनसे पोटेशियम का ई फ्लक्स होता है और ये रिपोलराइजेशन करा रहे हैं इन केस ऑफ न्यूरॉन। तो ये जो है जैसे ही यहाँ से ये जो गेट है ये खुलेगा और ये चैनल जो है इनके थ्रू पोटेशियम का ई फ्लक्स हो जाएगा। तो यानी कि इनफ्लक्स ई फ्लक्स डिपेंड करता है स्पेसिफिसिटी ऑफ the channel पर और कौन सा आयन इसके थ्रू पास करेगा वो भी स्पेसिफिक होता है, ठीक है। लाइगेंड गेटेड चैनल आपके न्यूरोमस्कुलर जंक्शन में पाए जाते हैं, जहां पे ये आपका न्यूरॉन है, ये आपका मसल है, तो न्यूरॉन और मसल के जंक्शन पे यहाँ पर होते हैं रिसेप्टर्स। कौन से रिसेप्टर होते हैं? एसिटाइलकोलिन के निकोटिनिक रिसेप्टर होते हैं। और इन रिसेप्टर्स के साथ में चैनल बाइंड होता है कुछ इस तरीके से, यहाँ से जैसे ये है इस पे साथ में चैनल बाइंड होता है। तो जब एसिटाइलकोलिन यहाँ से रिलीज होता है न्यूरॉन से, तो ये इन पर बाइंड करता है जाकर एसिटाइलकोलिन, तब ये चैनल खुलते हैं और इनके थ्रू सोडियम का इन्फ्लक्स होता है। यानी कि ये चैनल तब खुले जब इन पर एसिटाइलकोलिन बाइंड हुआ। इस एसिटाइलकोलिन को ही हम लाइगेंड कहते हैं। तो कोई न्यूरोट्रांसमीटर बाइंड हो सकता है, कोई हार्मोन बाइंड हो सकता है इनके ओपन होने के लिए। तीसरे होते हैं मैकेनिकल गेटेड, जो कि स्ट्रेच सेंसिटिव होते हैं और इनका एग्जाम्पल्स है हेयर सेल्स।
हेयर सेल्स कहाँ कहाँ पे? कॉकलिया में, जो ईयर होता है, ईयर में कॉकलिया एक जगह है, तो उसमें हेयर सेल्स होते हैं जो कि स्ट्रेच सेंसिटिव होते हैं। और दूसरे होते हैं वेस्टिबुलर एपरेटस में, तो वहाँ पर भी मैकेनिकल चैनल्स होते हैं। तो ये तो हो गया आपका चैनल। दूसरे होते हैं आपके कैरियर्स। कैरियर्स में क्या होता है, ऐसा कोई एक्वास्पोर इनमें नहीं पाया जाता। इनमें क्या होता है कि ये थ्रू एंड थ्रू पास कर रहे हैं, पर इनमें कॉन्फॉर्मेशनल चेंज होता है। जैसे आप देखिए सब्सटेंस यहाँ बाइंड हुआ, ठीक है, अब इसमें कॉन्फॉर्मेशनल चेंज हुआ, यानी कि जो थ्री डी स्ट्रक्चर है इसकी चेंज हुआ, स्ट्रक्चर चेंज होके देखोगे कुछ इस तरीके से मुड़ के इस तरीके की सिचुएशन दे देता है, और यहाँ पर तो ये बाइंड हुआ और यहाँ पर ये रिलीज हो गया सब्सटेंस। ये सब्सटेंस है जो भी आपने बाइंड करा हुआ है। तो इस तरीके से ये एक जगह से दूसरी जगह पर पास हो जाते हैं। तो इनके मैकेनिज्म में थोड़ा सा डिफरेंट होता है। चैनल्स जो होते हैं यूजुअली ये एनर्जी यूज़ करते हैं, ठीक है, और डिपेंड करता है, मतलब नहीं भी यूज़ कर सकते। तो इस तरीके से हम एक्टिव पैसिव में डिवाइड, डिवाइड करते हैं अकॉर्डिंग टू एनर्जी। तो ये तो हो गए कैरियर प्रोटीन्स, ये हो गए चैनल प्रोटीन। अब जो टाइप ऑफ ट्रांसपोर्ट है वो हमारा तीन तरीके से डिवाइड होता है। एक होता है पैसिव ट्रांसपोर्ट, दूसरा होता है एक्टिव ट्रांसपोर्ट, तीसरा होता है वेसिकुलर ट्रांसपोर्ट। पैसिव का मतलब है इसमें कोई एनर्जी यूज नहीं हो रही है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इसमें कोई एनर्जी यूज नहीं हो रही है। एक्टिव जो होते हैं उनमें एनर्जी यूज होती है, उनमें एटीपी यूज हो रहा है। और तीसरे होते हैं वेसिकुलर ट्रांसपोर्ट, इसमें जो होते हैं वेसाइकल्स बनते हैं और उनके थ्रू जो लार्ज मॉलिक्यूल्स होते हैं उन जो कि एक्टिव और पैसिव दोनों के थ्रू नहीं जा पा रहे, वो वेसिकुलर ट्रांसपोर्ट के थ्रू चले जाते हैं, ठीक है। तो इसमें अब हम इनको थोड़ा सा तीनों को देखेंगे, एक्टिव पैसिव जो ट्रांसपोर्ट हैं ये किस तरीके से हो रहा है, उनकी क्या स्पेसिफिक पॉइंट्स होते हैं। तो सबसे पहले तो हम बात कर रहे हैं पैसिव ट्रांसपोर्ट की। फाइन, तो जो पैसिव ट्रांसपोर्ट है, नाम बता रहा है पैसिव, यानी कि कोई एनर्जी यूज नहीं हो रही है, कोई यानी कि एटीपी भी यूज नहीं हो रहा है। जो पैसिव ट्रांसपोर्ट है वो एनर्जी यूज नहीं हो रही है और ये जाते हैं डाउन हिल। डाउन हिल का मतलब क्या है, they are going from high concentration to low concentration और high charge to low charge. तो ये अलोंग the concentration gradient जाते हैं, और you can say दो चीजें हो सकती हैं, अलोंग the electrochemical gradient जाते हैं, यानी हायर से ये लो की तरफ जा रहे हैं, इसलिए इनको एनर्जी की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये कैरियर यूज कर भी सकते हैं, कैरियर यूज नहीं भी कर सकते, डिपेंड करता है अलग-अलग एग्जाम्पल्स के हिसाब से, ठीक है। तो कैरियर इनमें यूज हो भी सकता है और नहीं भी यूज हो सकता है। इनमें सैचुरेशन काइनेटिक्स हो सकती है, नहीं भी हो सकती है।
सैचुरेशन काइनेटिक्स क्या होती है? सैचुरेशन काइनेटिक्स का मतलब होता है आप कंसंट्रेशन बढ़ा रहे हो किसी सब्सटेंस की जो क्रॉस कर रहा है थ्रू the membrane, तो जैसे उसकी कंसंट्रेशन बढ़ाओगे उसका, अ, जो ट्रांसपोर्ट है वो भी बढ़ जाता है। ये नॉर्मल बात होती है। लेकिन एक लेवल के आने के बाद उसका आप कितना ही कंसंट्रेशन बढ़ाइए वो एक सैचुरेशन आ जाता है, यानी कि उसका जो रेट ऑफ ट्रांसपोर्ट है वो कांस्टेंट हो गया, उससे ज़्यादा नहीं बढ़ेगा। लेकिन इस तरह का जो है तभी यूज़ होता है जब या तो आप चैनल यूज़ हो रहे हो या उस ट्रांसपोर्ट में कैरियर यूज़ हो रहे हो, क्योंकि कैरियर का अपना एक लिमिटेशन होता है। कैरियर्स जो होते हैं आपके CELL MEMBRANE पे हैं, आप सपोज करो इतने सारे कैरियर्स हैं, अब शुरुआत में सब्सटेंस आपने कुछ डाला तो थोड़े पे लगा तो उसका ट्रांसपोर्ट हो रहा है रेट का, आपने और ज़्यादा ट्रांस जो सब्सटेंस है उसकी अमाउंट यहाँ पे बढ़ा दी मान लिया, तो वो क्या करेगा और पे बाइंड होके इस रेट को बढ़ाएगा, और बढ़ा दिया तो और रेट को बढ़ा देगा। लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा कि सारे के सारे कैरियर सैचुरेटेड हो चुके, सारे कैरियर यूज हो चुके हैं, अब सब्सटेंस कितना ही बढ़ाओ उससे ज़्यादा रेट नहीं बढ़ेगा। तो इसको कहते हैं हम सैचुरेशन काइनेटिक्स, यानी सैचुरेशन आ गया उसमें। तो वो हो सकता है क्योंकि जिनमें कैरियर यूज होगा उनमें सैचुरेशन काइनेटिक्स होगी, जिनमें नहीं होगा उनमें सैचुरेशन काइनेटिक्स नहीं होगी। अब इसके अंदर कौन-कौन से आते हैं? इनके अंदर एक तो डिफ्यूज़न आता है। डिफ्यूज़न में दोनों ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि दोनों ही टाइप के, सिंपल डिफ्यूज़न भी, फैसिलिटेटेड डिफ्यूज़न भी, दोनों ही पैसिव ट्रांसपोर्ट हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें डिफरेंस भी एक इंपॉर्टेंट होता है कि सिंपल और फैसिलिटेटेड में क्या डिफरेंस है। तो simple diffusion and facilitated diffusion both are the example of passive transport. इन दोनों ही डिफ्यूजन में कोई एनर्जी यूज नहीं होती। इन दोनों में डिफरेंस ये होता है कि सिंपल डिफ्यूजन में कैरियर यूज नहीं होता, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन में कैरियर यूज होता है, लेकिन both are the passive transport, उनमें कोई एनर्जी यूज नहीं हो रही है। और इन दोनों में ही क्योंकि पैसिव ट्रांसपोर्ट में डाउन the हिल जाता है, इसका मतलब यह है कि दोनों में ही from high concentration to low concentration और अलॉन्ग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट और अलॉन्ग द इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट ही सब्सटेंस जा रहा होता है। तीसरा होता है ऑस्मोसिस, जो कि पैसिव ट्रांसपोर्ट के अंदर ही आता है। और बाकी ये तीन मेजर हैं और ये तीन थोड़े माइनर टाइप के होते हैं, इनमें इनके थ्रू कम सब्सटेंसेस पास होते हैं। Filtration, bulk flow and solvent drag, तो ये भी पैसिव ट्रांसपोर्ट के ही अंदर में आते हैं। दूसरा हमारा डिवीजन है टाइप का एक्टिव ट्रांसपोर्ट। एक्टिव ट्रांसपोर्ट में होता है against the gradient. Against gradient substance जा रहा है, मतलब वो लो कॉन्सेंट्रेशन से हाई कॉन्सेंट्रेशन की तरफ जा रहा है, वो अगेंस्ट द इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट जा रहा है, यानी कि चार्ज के भी वो अपोजिट जा रहा है, तो ये अगेंस्ट जाता है। ये कैरेक्टरिस्टिक होती है एक्टिव ट्रांसपोर्ट की। और ये जो होते हैं इनमें एनर्जी यूज होती है, एटीपी यूज होता है, और क्योंकि इनमें हमेशा या तो कैरियर लगेगा या इनमें चैनल लगेगा, तो ये सैचुरेशन काइनेटिक्स को फॉलो करते हैं।
यानी कि एक टाइम के बाद अगर आप कितना ही सब्सटेंस की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाओ, ट्रांसपोर्ट का रेट नहीं बढ़ेगा, उसका सैचुरेशन हो जाएगा। और तीसरी तरह के वेसिकुलर होते हैं जिनमें एंडोसाइटोसिस एंड एक्सोसाइटोसिस आता है, इसमें वेसिकल्स का इन्वॉल्वमेंट होता है, वेसिकल्स बनता है। तो अब हम अगली वीडियो में इनको जो है वन बाय वन अलग डिटेल में पढ़ेंगे। Thank you so much.